आप लोगों का आपके फेबर चानल डॉट कॉम में डॉक्टर आफ टेक्सेशन और कम्प्लाइंस आज हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे केसेश है जब कपड़ों पर भी आप ITC इंपूट टेक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं यह फ्रेंट पहले यह था कि कपड़ों के कुछ केसेश में कपड़ों में आप लोगों को नहीं मिलता था accumulated ITC accumulated ITC यानि suppose आपने goods खरीदा एक rate for an example suppose करिए कि आपने 18% पे कुछ समान खरीदा और खरीद के कपड़े बना और कपड़े बना कि जब आपने बेचा तो सामने पे जो tax लगा वो 5% लगा उस कपड़े के उपर तो ऐसे केस में क्या हुआ आपने 18% tax पहले पे किया था पर output पे tax जो था वो कम था 5% तो ऐसे केस में accumulate हो गया था ITC आपके पर ज़्यादा पड़ा हुआ था आप utilize नहीं कर पा रहे थे और उनका refund नहीं मिल रहा था so government ने notify कर दिया है कि अब certain cases पे वो जो accumulated हुआ है वो आपको refund मिलेगा कपड़ों पे इसे कहते है inverted structure इसी को ही inverted structure GST में कहा जाता है चले इस notification को समझेंगे हम लोग so इससे पहले कि मैं ये वीडियो स्टार्ट करूँ मैं आप लोगों से request करेंगे प्लीज में चैनल को subscribe करें जब subscribe करें तो bell icon को ज़रूर क्लिक करें like करें comment करें कैसा लगा आपको मेरा वीडियो मैं ऐसे ही अच्छे GST Pay Income Tax Company Acts related notification update लाती रहोंगी और आपकी knowledge को enhance करती रहों कि इन exercise of power conferred by clause 2 of the provision of subsection 3 of section 54 CGST Act read with section 21 of UTGST Act the central government on recommendation of council hereby makes the following amendment in the notification in the notification of the government of India in the ministry of finance department of revenue number 5 oblique 2017 union territory tax rate dated 28 June 2017 यानि notification number 5 oblique 2017 में कुछ changes किये गए क्या था वो notification और क्या थे changes पहले changes सुनते हैं क्या changes किये गए changes ये किया गया कि कुछ नए word insert किये गए डाले गए उस पुराने notification में वो word यह थे provided that nothing contained in this notification इस notification में भले ही कुछ भी क्यूँ ना लखा हो nothing shall apply to the nothing contained in this notification इस notification में जो भी लिखा पो नहीं apply गो nothing apply नहीं apply होगा input tax credit accumulated on supply received on or after the first day of August 2018 यानि ITC जो accumulate हुआ है first day of August 2018 से check किया जाएगा उस दिन से जो जो accumulation start होगा in respect of good mention at serial number 1,2,3,4,5,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,6,7 और 7 में जो लिखा हुआ है टेबल में उनके cases में यानि उन cases में ही कहा जा रहा है कि first day of August 2018 से जितना भी ITC accumulate होगा उसका refund मिलेगा क्योंकि लिए जो पुराना notification था notification 5 of 2017 उसमें बताया गया था बहुत सरी list दी गई थी जिसमें बहुत सरी number थे उसमें ये लिखा गया था कौन-कौन से cases है जिस पे ITC भले ही accumulate हो जाता है पर नहीं मिलेगा तो अब इस notification से क्या किया गया है इस notification से वो पुराने notification में जहां-जहां लिखा था नहीं मिलेगा certain cases को उसको उस पे लिखा जा रहा है कि अब उसको उस पे मिलेगा first day of August 2018 से इन इन पॉइंट पे 1 से लेगा 7 तक का जो जो पॉइंट है उन सब पे मिलेगा इस पे मिलेगा first day of August 2018 से जो जो accumulation हो रहा इटी सी का बाकी case में नहीं बाकी तो और भी बहुत सा रहे थे उसमें नहीं सिर्फ in limited cases पे मिलेगा और in respect of said good the accumulated input tax traded lying unutilized in balance after payment of tax for and up to the month of July 2018 on the own inward supply received up to 31st day of July 2018 partial lapse यानी 31 July तक जो भी आपने purchase किया होगा 31 July 2018 तक तो उसका count नहीं करेंगे वो purchase आप नहीं करेंगे आप first august से देखेंगे कि आपने जो purchase किया और उसके बाद जो sell किया तो जो ITC accumulate हुआ उस respect में उस पे आपको credit मिलेगा तो यानि 31 July तक जितना भी आपका accumulated ITC जो था वो lapse हो जाएगा यानि वो हट जाएगा उसका आप नहीं ले पाएंगे यह वाला refund सो चलिए अब देखते हैं कि क्या था यह जिसे कि अब देख रहे हैं लिस्ट पुराना notification 5 oblique 2017 dated 28 June 2017 इसमें woven fabric of silk or silk waste, woven fabric of wool or of animal hair, woven fabric of cotton, woven fabric of other vegetable textile fiber, paper yarn, woven fabric of man-made textile material, woven fiber of man-made stipple fiber, knitted or crushed fiber, all goods, so 1 से लेकर 7 तक पर अब 1st August 2018 से accumulated ITC मिलेगा आप सोच रहे होंगे 6 लिखाया है है, 6A, B, C कहां गया, friend 6A, B, C अलग से add up हुआ था चले देखते हैं यह notification 44 oblique 2017 इसमें government ने add up किया था 6A, 6B, 6C उस पुराने table में यह तीन चीज़ added हुए थे सो अब इन तीनों चीज़ों पर जो addition हुआ था इस पर भी accumulated ITC मिलेगा सो आई होप आपको समझ में आया हो की fabric पर कब किसको ITC जो accumulated हुआ है मिलेगा SO THIS IS CS MARISHAH SIGNING OFF. THANK YOU. BYE